हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक और नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमने टेस्ट सीरीज शुरू की है महात्मा गांधी के बारे में, उसका एक वीडियो हो चुका है। अगर आपने वो नहीं देखा हो तो आप उसे देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी है और प्ले लिस्ट में भी आपको मिल जाएगा, तो आप उसे देख सकते हैं। तो आपको सब पता है कि हमने लगभग महात्मा गांधी का इसकी जीवनी तक दो भारत आगमन तक पढ़ लिया था। तो हम आगे देखेंगे कि महात्मा गांधी का स्वतंत्रता आंदोलन में क्या योगदान रहा और इसके बारे में आगे हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो ये पढ़ने के लिए हम ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ेंगे और आपको लगभग याद हो जाएगा, ऐसे तरीके से हम इसे पढ़ेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइबर और साथ में बेल आइकन घंटी भी प्रेस कर दीजिएगा, इससे आपको आने वाले समय की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं आगे। तो गांधी जी के लगभग चार पांच वीडियो बनेंगे, ये सेकंड पार्ट है, तो आप हमारे साथ कंटिन्यू इसी तरह बने रहिएगा और देखते हैं हम आगे वीडियो में। तो गांधी जी के स्वदेश लौटने के बाद ये सत्याग्रह की शुरुआत उन्होंने कर दी थी। एक साल उन्होंने भारत का भ्रमण करने के बाद पता लगाया कि भारत की क्या दयनीय स्थिति है और इसके बाद उन्होंने सत्याग्रह की शुरुआत की थी। तो इसके बारे में हम देखेंगे। सत्याग्रह की प्रेरणा से गांधी जी ने डेविड थोरो के लेख सिविल डिसओबीडियंस, लियो ट्राइस्टल के kingdom of God is within, John Ruskin की अनटू this light एवं एमर्सन के विचारों से ली थी। इसकी प्रेरणा गांधी जी ने किससे ली थी? प्रेरणा तो गांधी जी ने इन्होंने प्रेरणा ली थी। इसके बाद में सत्याग्रह सत्य और अहिंसा पर आधारित था। ये गांधी जी का सत्याग्रह आंदोलन सत्य एवं अहिंसा पर आधारित था। तो आपसे कोर्ट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गांधी जी का सत्याग्रह किस पर आधारित था, तो ये सत्य और अहिंसा पर आधारित था। तो इसी तरह सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ सत्य का पकड़ना होता है, ठीक है। इसी तरह गांधी जी इस बात से चिंतित थे कि सत्याग्रह को कैसे निष्क्रिय प्रतिरोध से अलग किया जाए, क्योंकि सत्याग्रह एक अलग तकनीक पर आधारित था जिसे उपवास, हिजर, बंदी तथा हड़ताल प्रमुख था। इसके बाद में गांधी जी ने गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। ये 2014 और 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसके बाद में गोपाल जी की सलाह पर महात्मा गांधी ने 15-16 दो वर्ष गांधी जी ने भारत की भ्रमण यात्रा की थी। ठीक है, इसके बाद में 1917-18 के बीच तीन प्रारंभिक आंदोलनों का नेतृत्व किया। प्रारंभिक आंदोलन इनके 1917 से 1918 तक है। तो इनके आंदोलन देखते हैं हम। पहला है 1917 का। ये काफ़ी बार पूछा जाता है कि गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह कौन सत्याग्रह या प्रथम आंदोलन कौन है, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। ये 1917 में शुरू किया गया था चंपारण आंदोलन, गांधी जी का पहला आंदोलन है। चंपारण के किसानों के द्वारा खेती की जा रही थी तो अंग्रेज उनसे ज़्यादा वसूली कर रहे थे, तो इस कारण ये आंदोलन हुआ था। और ये आपको बता दूं कि चंपारण बिहार में पड़ता है, तो आप इसे देख लेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे दो उन्नीस सौ अट्ठारह के बारे में। 1917 में चंपारण आंदोलन जो गांधी जी का प्रथम आंदोलन था। इसके बाद में खेड़ा में कर, ये मील के बारे में, मील मजदूरों के बारे में कर को लेकर आंदोलन हुआ था 1918 में। ये खेड़ा गुजरात में है, अहमदाबाद गुजरात में, तो वहाँ पे ये आंदोलन चला था। इसमें भी गांधी जी लगभग सफल हो चुके थे। दो आंदोलन में गांधी जी सफल हुए थे किसानों को उनका हक दिलाने के, दिलाने में। तो इसके बाद में हम देखेंगे, थोड़ा डिटेल से देख लेते हैं चंपारण आंदोलन। सभी आंदोलन के लगभग डीपली अंदर से क्वेश्चन आता है आर एस, I S और एस एस सी आदि परीक्षाओं में। तो आजकल तो सभी एग्जामों में डीपली क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसके लिए हम थोड़ा इसे डिटेल से पढ़ लेते हैं। तो आप इसी तरह बने रहिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखते हैं हम चंपारण आंदोलन के बारे में डिटेल से। तो चंपारण किसानों की एक अनुशंसा पर तीन बटा बीस, तीन बटा बीस वे बीस कट, कट्टे में तीन कट्टा भाग पर नील की खेती करने के लिए बल दी किया गया, यानी बाध्य किया गया। इसे तीन कटिया पद्धति कहते हैं। तो आपका क्वेश्चन ये है कि गांधी जी का तीन कटिया पद्धति वाला कौन सा आंदोलन था, तो आपको बताना है चंपारण आंदोलन था। और ये चंपारण कहाँ पे पड़ता है, तो ये बिहार में पड़ता है। कौन सी पद्धति, तीन कटिया पद्धति। और कितने में से कितना देना होता है इसका, तीन बटा बीस, यानी बीस कट्टों में से तीन कट्टा नील की खेती के लिए करना जरूरी है। ठीक है, इसी के बाद आगे किसान इससे छुटकारा पाना चाहते थे, इसके लिए राजकुमार शुक्ल इम्पोर्टेंट राजकुमार शुक्ल है, ने गांधी जी को आमंत्रित किया। तब गांधी जी ने भारत में पहली सत्याग्रह चंपारण बिहार से ही शुरू किया था। सरकार झुकी जांच के लिए आयोग का गठन किया गया। इस पद्धति को समाप्त कर वसूली का 25% हिस्सा किसानों को वापस किया गया। तो आपको इसमें पता रखना है कि गांधी जी को आमंत्रित किसने किया था, तो ये राजकुमार शुक्ल जी इसमें इम्पोर्टेंट है। और तीन कठिया पद्धति तीन बटा बीस व भाग, ये भी थोड़ा इम्पोर्टेंट है। और कितना हक दिलवाया, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। इसके बाद में गांधी जी के ने, कुशल नेतृत्व से प्रभावित होकर रविन्द्रनाथ टैगोर ने उसे महात्मा की उपाधि भी दे दी थी। तो पहले तो बात ये उत्पन्न होती है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी, तो गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी थी। और ये किस आंदोलन के द्वारा दी गई थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये चंपारण आंदोलन के द्वारा दी गई थी। तो ये किस खुशी में दी गई थी, तो ये दी गई थी मतलब चंपारण में किसानों का नेतृत्व अच्छे से करने के बाद सरकार उस, उनके सामने झुकी और उनको उनका हक दिलाने के बाद इस आंदोलन से प्रभावित होकर रविन्द्रनाथ टैगोर ने उन्हें ये उपाधि दी। इसके बाद में हम देखेंगे अगला आंदोलन। अगला आंदोलन हमारा रहेगा खेड़ा आंदोलन। खेड़ा आंदोलन गुजरात में है, ये अहमदाबाद में खेड़ा जिला है वहाँ का। तो उन्नीस सौ अट्ठारह में गुजरात के खेड़ा जिले में भीषण अकाल पड़ा, मतलब अकाल पड़ा था उस साल। इसके बावजूद भी सरकार ने मालगुजार पद्धति बंद नहीं की, अपितु तेईस प्रतिशत और वसूली बढ़ा दी। जबकि राजस्व व्यवस्था के अनुसार यदि फसल का उत्पादन कुल उत्पादन के एक बटा चार से कम हो तो किसानों का कर्ज माफ कर देना चाहिए। नियम तो ये था, लेकिन उन्होंने वहाँ का माफ ना करके उन पर तीस तेईस परसेंट कर और बढ़ा दिया। तो इसके बावजूद कुछ इस पर किसान गांधी जी ने घोषणा की कि यदि सरकार गरीब किसानों का कर्ज माफ कर दे तो सक्षम किसान स्वयं कर दे सकेंगे। तो सरकार ने गुप्त रूप से अपने अधिकारियों से कहा कि जो किसान समक्ष है उन्हीं से कर लिया जाए, और ये हड़ताल समाप्त हो गई। और इसी तरह ये आंदोलन भी गांधी जी का सफल रहा। इसके बाद में गांधी जी का एक और आंदोलन है अहमदाबाद मिल हड़ताल आंदोलन। ठीक है, इसे डिटेल में पढ़ेंगे हम। तो ये भी उन्नीस सौ अट्ठारह में हुआ था। ये आंदोलन भारतीय कपड़ा मिल मालिकों के विरुद्ध था। ठीक है, यहाँ पर मजदूरों के बोनस को लेकर गांधी जी ने भूख हड़ताल करने को कहा तथा स्वयं भी भूख हड़ताल की। उन्हें ये उनकी पहली भूख हड़ताल थी। आपको इम्पोर्टेंट बात ये रखनी है कि गांधी जी ने प्रथम बार भूख हड़ताल कौन से आंदोलन में की थी? तो अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में की थी। तो ये आपको याद रखना। इसके बाद में इसके फलस्वरूप मिल मालिक समझौते को लेकर तैयार हो गए। इस मामले को एक ट्रिब्यूनल को सौंपा गया, जिसे मजदूरों का पक्ष लेते हुए पैंतीस परसेंट बोनस देने का फैसला हुआ। कितना परसेंट बोनस? पैंतीस। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, 2018 में भी ये रेलवे में पूछा गया था, इसके पहले एसआई में भी पूछा गया क्वेश्चन है ये। इसके बाद में हम देखते हैं अगला आंदोलन। अगला आंदोलन गांधी जी का अपने देश के लिए रहेगा, क्योंकि इनके बाद में गांधी जी ने अपने देश के लिए आंदोलन करने के प्रारंभ कर दिया था। तो हम देखते हैं खिलाफत आंदोलन। ये खिलाफत आंदोलन का समय आपको बता दूं कि ये उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस तक चला था। ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस तक। उद्देश्य क्या है इसका, उद्देश्य देख लेते हैं। उद्देश्य है तुर्की में खलीफा के पक्ष के पद की पुनः स्थापना करने के लिए अंग्रेजों पर दबाव डालना। तुर्की में खलीफा के पद की पुनः स्थापना करने के लिए अंग्रेजों पर दबाव डालना, ये इसका मुख्य उद्देश्य था। मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, तो इसका कारण देख लेते हैं हम। कारण, कारण नंबर एक है इसका, ओटोमन तुर्की साम्राज्य की प्रथम विश्व युद्ध में हार के कारण मुसलमानों को मुस, मुसलमानों को नाराज होना पड़ा। सेकंड कारण है सेबे की संधि 1920 ईस्वी में तुर्कों के साथ कठोर शर्तों ने आग में घी का काम किया। ये सेबे की संधि कब हुई थी? 1920 में हुई थी, और ये भी इसमें थोड़ा इसका खलीफा का युद्ध के कारण था। अंग्रेजों द्वारा सुल्तान के विरुद्ध उकसाए जाने से अरब में विद्रोह हुआ, जिससे भारत में मुसलमानों की भावना आहूत हुई, क्योंकि अरब में वहाँ पे ज़्यादातर मुसलमान रहते थे, तो मुसलमानों के मुखिया सुल्तान के खिलाफ कुछ ऐसी घिनौनी हरकत की गई, जिसकी वजह से भारत के मुसलमान ने भी उन अंग्रेजों से राहुत रहा आहूत हुए और उन्होंने आंदोलन करना शुरू कर दिया। इसके बाद में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद ब्रिटिश सरकार ने तुर्की साम्राज्य का विघटन यानी उसे बंटवारा करने का निश्चय किया, जिसके कारण भारत में खिलाफत आंदोलन प्रारंभ हुआ और 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को अखिल भारतीय स्तर पर खिलाफत दिवस मनाया गया। खिलाफत दिवस कब मनाया गया? 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। कब? 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। और आंदोलन प्रारंभ हो गया। 10 अगस्त 1920 को संपन्न सीरियस संधि, सीरियस संधि के बाद तुर्की का विभाजन हो गया यानी बंटवारा हो गया। मौल-, मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली ने खिलाफत कमेटी का गठन कर अंग्रेजों के खिलाफ खिलाफत आंदोलन प्रारंभ किया। ये दो नाम आपको याद रखने हैं।
आगे, इस आंदोलन का समर्थन कांग्रेस द्वारा किया गया। कांग्रेस जो यहाँ की अध्यक्ष, कांग्रेस एक समिति थी जिसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी में की गई थी, तो ये इस समिति के द्वारा इसका समर्थन किया गया, क्योंकि महात्मा गांधी के विचारों से अंग्रेजों के खिलाफ हिंदू और मुसलमानों के एक होने का स्वर्णिम अवसर था। जब मुस्तफ़ा कमाल पाशा के नेतृत्व में तुर्की के खलीफा की सभा समाप्त कर दी गई तो उन्नीस सौ बाईस में यह आंदोलन भी स्वतः ही समाप्त हो गया। तो आंदोलन कब समाप्त हुआ? उन्नीस सौ बाईस में। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे असहयोगी आंदोलन। असहयोगी आंदोलन काफ़ी इम्पोर्टेंट आंदोलन है और हर परीक्षा में एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो इस आंदोलन के बारे में हम बात करेंगे। तो ये आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस के मध्य नज़र ये आंदोलन हुआ था। तो इस आंदोलन में देखेंगे गांधी जी को रोलेट एक्ट, रोलेट एक ऐसा एक्ट था जिसमें बिना किसी मुकदमे के किसी को भी केवल शक के दायरे में रखते हुए उसे जेल में डाल सकते थे। तो ये अंग्रेजों ने एक्ट बनाया था, तो इससे भारत के लोग और गांधी जी काफ़ी प्रभावित हुए और उन्होंने यह आंदोलन का, इस रोलेट एक्ट का विरोध किया और उन्होंने वहाँ का जो कमिश्नर था उसे भी लिख, पत्र लिखा, लेकिन वो नहीं माना, तो उसने गांधी जी ने असहयोगी आंदोलन को शुरू कर दिया। तो इसको देख लेते हैं। गांधी जी को रोलेट एक्ट पर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में बड़ा हाथ लगा। मुसलमानों ने भी खलीफा कमेटी का गठन कर खिलाफत आंदोलन शुरू कर दिया था। गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ असहयोगी आंदोलन चलाने का निश्चय किया। उद्देश्य क्या था इसका? इसका उद्देश्य था ब्रिटिश सर, ब्रिटिश भारत की राजनीतिक, आर्थिक तथा सामाजिक संस्था का बहिष्कार करना और शासन की मशीनरियों को बिल्कुल ठप करना इसका मेन मकसद था। शुरुआत 1920 में राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन से इसकी शुरुआत हुई। ये काफ़ी बार पूछा गया और अभी लेटेस्ट पूछा गया क्वेश्चन है कि असहयोगी आंदोलन की शुरुआत कौन से निर्णय, कौन से अधिवेशन से लिया गया? तो ये कोलकाता अधिवेशन से लिया गया था। बाद में दिसंबर 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में इस निर्णय को स्वीकृति दे दी, नागपुर में स्वीकृति दे दी, जबकि इसका पहला, इसकी शुरुआत कोलकाता अधिवेशन से की गई थी। इसके बाद में अधिवेशन में इस जनवरी 1921 में कांग्रेस द्वारा गांधी जी के नेतृत्व में ईमानदारी पूर्वक असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया। इसके बाद में असहयोग आंदोलन को सफल बनाने हेतु किए गए प्रयास, सरकारी उपाधियां, वैतनिक तथा अवैतनिक पदों का त्याग कर दिया गया। सरकारी उत्सव तथा दरबारों से सम्मिलित न होना, यानी कोई भी अंग्रेजों जो भी उत्सव या कोई भी दरबार है उनके, उन पे ना तो जाना और ना ही उनमें सम्मिलित होना, ये किया गया। सरकार तथा 1919 के अधिनियम के अंतर्गत होने वाले चुनावों का बहिष्कार किया गया। सरकारी अदालत का बहिष्कार और विदेशी माल का भी बहिष्कार किया गया। कहने का मतलब इसमें महिलाओं ने भी भाग लिया था और काफ़ी उन महिलाओं ने विदेशी कपड़े भी जलाए थे और दुकानें भी बंद की थी। तो इसे आप कह सकते हैं कि महात्मा गांधी जी का ये प्रथम ऐसा आंदोलन था जिसमें महिलाओं ने भी भाग लिया और इसमें विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। तो इसमें आगे हम थोड़ा और देख लेते हैं। गांधी जी ने पत्र द्वारा वाइसराय लॉर्ड लॉर्ड रिपिन लॉर्ड रिपिन पूछा गया किसने कि ऐसा ही हो गया आंदोलन के दौरान भारत का वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड रिपी री, रीडिंग तो सॉरी लॉर्ड रीडिंग है ये को सूचित किया कि यदि सरकार ने अपना रवैया न बदला तो शीर्ष जल्दी ही कर न देने का आंदोलन चलाया जाएगा। ठीक है, आंदोलन समाप्ति एवं उसका कारण क्या था? ठीक है, गांधी जी ने कहा कि आंदोलन पूरी तरह ऐसा ही अहिंसक होना चाहिए, किंतु फरवरी 1922 में चौरा चौरी कांड, ये आपको पता है यूपी के गोरखपुर जिले में एक घटना हुई थी, उसकी वजह से स्थगित कर दिया गया। आगे हम पढ़ेंगे चौरा चौरी कांड चार फरवरी को। आगे इसी तरह हम इसे कंटिन्यू रखेंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए आज हम इसे अभी ना करके बाद में करेंगे। तो आप इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अग, अगले वीडियो के साथ। और हमने लगभग चोरी चौरा चौरी कांड के लगभग कर लिया था। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सर्च कर सकते हैं U P S C R P S C topper के नाम से यूट्यूब पर, और आप चैनल से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।